बात वैक्सीनेशन की करेंगे। देश में वैक्सीनेशन पॉलिसी को रफ्तार देने के लिए केंद्र सरकार ने अब अपनी जिम्मेदारियों को Revise किया है, लेकिन सबसे ज्यादा जरूरी ये है कि वैक्सीन की सप्लाई बढ़ाई कैसे जाए, जिसके लिए स्वदेशी वैक्सीन कंपनियों के अलावा कई विदेशी वैक्सीन के भारत में आने का रास्ता भी साफ किया जा रहा है। लेकिन क्या आपको ये मालूम है कि जो भी वैक्सीन भारत में लगाई जाती है उसे फाइनल अप्रूवल कहां से मिलता है? वो जगह है Central Drugs Laboratory, जो Himachal Pradesh के Kasoli में स्थित है। ये विश्व स्वास्थ्य संगठन की तरफ से प्रमाणित है, देश की इकलौती वैक्सीन टेस्टिंग लैब है, जहां अब हम आपको इस रिपोर्ट के जरिए दिखाएंगे कि वहां पर क्या प्रक्रिया रहती है।
Himachal Pradesh के Kasoli में ये है Central Drugs Laboratory. ये वो जगह है जहां से हर वैक्सीन को अप्रूवल हासिल करना जरूरी होता है। वैक्सीन चाहे देसी हो या विदेशी। ये भारत की इकलौती लैब है जो विश्व स्वास्थ्य संगठन से मान्यता प्राप्त है।
Himachal Pradesh के छोटे से कोने में Kasoli में एक ऐसी लैब है जो भारत में आने वाली और भारत से बाहर जाने वाली हर वैक्सीन को एक ब्लू टिक देती है। जी हाँ, मैं Central Drugs Laboratory की बात कर रही हूँ, जिसने कोरोना काल में कोरोना वायरस की हर एक वैक्सीन, चाहे वो स्पुतनिक वी क्यों ना हो, उसकी बैच टेस्टिंग करके भारत में वो वैक्सीन राज्यों और सरकारों को उपलब्ध कराई।
चाहे Covishield हो या Covaxin, इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिलने से पहले इन वैक्सीन्स को Central Drugs Laboratory से ग्रीन टिक दिया गया है। रूस से आई पहली विदेशी वैक्सीन स्पुतनिक वी की खेप भी सबसे पहले इसी Central Drugs Laboratory में पहुंची थी। कोरोना के इस दौर में जब वैक्सीन को ही इस महामारी के खिलाफ अचूक हथियार माना जा रहा है, तब इस हथियार को टेस्ट करने का जिम्मा इस लैब पर है और ये काम दो चरणों में होता है। पहला होता है एफिकेसी टेस्ट, यानी कोई वैक्सीन कितनी प्रभावशाली है, और दूसरा सेफ्टी टेस्टिंग, जिसमें जानवरों पर टेस्ट करके देखा जाता है कि वैक्सीन इंसानों के लिए कितनी सुरक्षित है। आज तक की टीम जब इस लैब में पहुंची, उस वक्त भी वहां वैज्ञानिक और मेडिकल विशेषज्ञ वैक्सीन की टेस्टिंग पर काम करने में जुटे थे।
कुछ वेव ऑफ की पॉलिसी बनाई गई है, वो एग्जैक्टली क्या सिस्टम है?
मैम, वो वेव ऑफ की पॉलिसी ये है कि जैसे कोई मैन्युफैक्चर करता है तो वो सीधा ही आफ्टर मैन्युफैक्चरिंग जो लेबलिंग करने के बाद वो सैंपल हमारे को भेज देते हैं। उसके लिए एक दिन लगता है और साथ ही में वो पैरेलल टेस्टिंग खुद करते हैं क्यूसी पार्ट, तो उससे हमारा 10 दिन का टाइम बच जाता है।
भारत दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन उत्पादक देश है। दुनिया के वैक्सीनेशन प्रोग्राम्स में इस्तेमाल होने वाली करीब सभी वैक्सीन्स इसी लैब से टेस्ट होती हैं। इस लैब की क्षमता वैक्सीन के 250 बैच एक महीने में टेस्ट करने की है। अब तक इस लैब में अलग अलग वैक्सीन्स के 7000 से ज्यादा बैच टेस्ट किए जा चुके हैं, जिनमें Covaxin के 88 बैच और Covishield के 126 बैच टेस्ट किए गए हैं। स्पुतनिक वी के 3 बैच को टेस्ट करके 6 जून को लैब से क्लियरेंस मिल चुका है। दुनिया के सबसे बड़े वैक्सीन सप्लायर देश की इकलौती WHO प्रमाणित लैब इस वक्त अपनी पूरी एफिकेसी के साथ काम कर रही है, लेकिन वैक्सीन टेस्टिंग के लिए देश में ऐसी और लैब्स की जरूरत है।
समय भले कम था, लेकिन गलती की कोई गुंजाइश नहीं थी। इस बीच भारत में बनने वाली और भारत में आयात होने वाली हर वैक्सीन के बैच को टेस्ट करना और जल्द से जल्द उपलब्ध कराना अपने आप में ही एक उपलब्धि है। प्रेमचंद्र मिश्रा के साथ मैं Kasoli, Himachal Pradesh में मिलन शर्मा, आज तक।